हरियों नमस्षिवाय ओम गंग गणपते नमहा जैसा कि वैदिक कल्चर में आप सब के साथ हम शेयर कर रहे हैं गनेश चतुर्दी पर किये जाने वाले उपाए वैसे तो विग्न हर्ता, विग्न विनाशक, गनेश देवा सिर्फ उनके एक सिंपल सा मंत्र ओम गंग गणपते नमहा कजाब करने से भी प्रसन हो जाते हैं लेकिन मनुष्य का जीवन ही ऐसा है कि उसके अंदर कुछ ना कुछ ना कुछ समस्याइं आती रहती हैं और हर मनुष्य उन समस्याओं को दूर करने के लिए कुछ ना कुछ उपाए ढूंदता रहता है और करता रहता है तो हमार उन मंत्रों की जो भी हम मंत्रे चेंट करते हैं उनकी वाइब्रेशन और फ्रिक्विंसी और जो उपाय करते हैं जो अरपन करते हैं वो बहुत ही शीग्र प्रात्ना वहां तक पहुचती है वो भी एक वाइब्रेशन ही है और उस हायर वाइब्रेशन पर पहुचके हमारे जी कि अलग-अलग मैंने आपको उपाय बताय थे कुछ उपाय ऐसे थे जो आपने फॉस्स डे किये थे और कंटिन्यू आप उसको जो है पूरे दस दिन के लिए करें गनेश उस्पर लिकिन कुछ उपाय ऐसे भी होते हैं जीवन में जो हम विशेश दिन विशेश अपसर पर करत तो वो पाय भी बहुती प्रभावशाली होता है मंगल दोश क्या है अगर हम साधरन द्रस्टी से देखे तो कहा जाता है कि जातक यानि मनुशे के कुण्डली में जब वो पैदा होता है उस समय जो लगन का चार्ट बनता है उसमें मंगल अगर पहले चौथे साथमें और पारवे स्थान पे होता है तो मंगल दोश का निर्मान होता है लेकिन इसमें बहुत सारे अलग पॉइंट्स भी होते हैं जिससे कि हम देखते हैं कि मंगल दोश बन रहा है है किस तरह का मंगल दोश है और कभी मंगल दोश दिखता है लेकिन हमारे ही कुछ ग्रहों के आपस जरूरी नहीं है कि उनकी गलत चीजा ही हो, तो मैं पहले उसके बैनिफित सबक्राइब करती हूँ, कि मंगल दोच जिसकी कुली में है, या मंगल जिसका स्ट्रॉंग होता है, वो व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ही जादा महत्वा कांशी होता है, बहुत एनरचिक होता है क्योंकि मंगल जो है एनर्जी का कहें तो प्लैनेट है एन्थुएजम बहुत जादा होता है उसके अंदर और एक अलगी तरह की परस्नल्टी होती है इसका मंगल स्ट्रॉंग होता है अब इसके जो नुकसान है वो कहें तो कहते हैं कि मंगलिक दोश दोश शब्द जहां आता है तब इसका विशेश प्रभा पड़ता है शादी शुदा जीवन पर यानि पैरेड लाइफ पर तो कहते हैं कि जिसको मंगलिक दोश है तो उसको ऐसा ही पार्टनर चुनना चाहिए कि सामने वाला भी मंगलिक दोश के साथ हो जिससे कि उसके जो मंगलिक दोश है वो दूर हो जाए क्लैश हो जाए या मंगल के लिए कुछ उपाई भी किये जाते हैं मंगल दोश की पूजाएं आदी भी की जाती हैं तो वो भी कर सकते हैं उसके अलावा भी बहुत से कि हनुमान जी को मंगल बार के दिन सिंदूर का चोला चड़ाय जाए और बूंधी का प्रशाद चड़ाय जाए इससे भी मंगल दोश कम होता है मंगल के मंतर का जाप किया जाए मंगल वार के दिन जाप किया जाए ओम भूमाए नमहा का जाप किया जाए ओम अंगार काए नमहा का जाप किया जाए तो उससे भी मंगल दोश कम होता है इसके अलावा आप किसी ऐसे मंदिर में जाकर के भी मंगल दोश की पूजा करा सकते हैं खैर बहुत सारा है अलग-अलग गनेश चतुर्थी के इस उत्सब में आप किस तरह आज मंगलवार के दिन गनेश जी को प्रसन्न करके मंगल दोश को कम कर सकते हैं इसके लिए गनपती जी को सबसे प्रिय क्या है यह शू फ्लावर या गुढ़ल का फूल या जास्वन का फूल कहा जाता है जो मंगल का भी एक रिप्रेजेंट कह सकते हैं क्योंकि लाल कलर मंगल का है तो इस तरह के फूल को हम गनपती जी को अरपन करेंगे इसमें 108 गुढ़ल के फूल आप ले सकते हैं या अगर इतने नहीं एविलेबल हैं तो आप 21 गुढ़ल के फूल ले सकते हैं अगर 21 फूल भी नहीं मिल रहे हैं तो आप कम से कम 5 फूल तो लीजिए ही इसके लिए क्या करना है कि आपको जैसे सपोस्थ मुझे भी यहां अच नहीं मिले पाँच ही फूल मिले हैं तो उसके ही सबसे आपने लाल जो सिंदूर है वो लेना है उसके अंदर आपको गुलाब जल डालना है जो फ्रेग्रेंस होती है रोज की वो डालना है गुलाब जल से इसको मिक्स कर लेना है सिंदूर को और लाल गुड़ल का जो फूल है उसके उपर इस तरह से हर पत्ते पे पांच पत्ते हैं हर पत्ते पे तिलक करेंगे पहला तिलग करेंगे और इसमें हम मंतर का जाब करेंगे ओम भुमाई नमा फिर दूसरा लेंगे ओम भुमाई नमा अगर आपको भुमाई नमा चेंट करने में डिफिकल्ट है तो ओम अंग अंगार का नमा भी मंतर का जाब कर सकते हैं दोनों ही मंत्र आपको डिस्प्ले में मैं दे रही हूँ तो इसके अनुसार आप इसका जाब करें दोनों में से एक ही मंत्र आपको लेना है ओम भुमाए नमः ओम भुमाए नमः ओम भुमाए नमः इस तरह आपने इस फूल के उपर पांच बार मंतर की चैंटिंग की और पांच बार आपने गंगा जल मिला हुआ सिंधोर लगाया अब आपने intention पहले ही बोल देना आपके जीवन में शादी के लिए अगर रुकावट आ रहे हैं तो मुझे मेरा soulmate मिले है, मुझे मेरा life partner perfect मिल जाए इस तरह की भावना के साथ आपने ये मंतर का जाब करते हुए गंपती जी को कहना है कि ये जो भी मंगलदोश की विग्नबाना है ये दूर हो और इसको आपने गंपती जो है उनके चरणों में यहां पर अर्पित कर देना है तो ये पांच मंतर हुए इस तरह से आप अलग-अलग फूल लेंगे तो पांच आप दूसरे फूल पे लेंगे ओम्पोमाइनमा ओम्पोमाइनमा हर बार एतना अतिलक लगाते हुए फिर इसको आप दोनों हाथों से इस तरह अर्पित कर देंगे गंपती जी पर यह आपका 10 टाइम्स हो गया इसी तरह आप एक और फूल लेंगे उस पे करेंगे तो आपका यह 15 हुआ और यहां पर आपका यह हर एक पकड़ी पे करते हुए यह हुआ 20 टाइम्स और यह पूरा फूल आपको अर्पन कर देना है गंपती ची के चर्णों में और अपनी जो इक्ष्या है वो उनको फिर से बोलनी है यह 21 बार हो गया हमारा अगर आप 21 फ्लावर्स लेते हैं तो हर फ्लावर के बीच में लगाएंगे और 21 टाइम्स चेंट करके हर एक मंतर के साथ ओम भूमाय नमा फिर दूसरा लेंगे ओम भूमाय नमा ओम भूमाय नमा इस तरह से अर्पित करते चले जाएंगे 108 भी आपने इसी तरह से करना है अगर आपको 108 फूल मिलते हैं तो उसमें भी 108 टाइम्स जो एक कंप्लीशन का नमबर माना जाता है उस तरह से इसको अर्पन करेंगे इससे कहा जाता है कि मंगल दोश के काफी उपाय जो है मंगल दोश का जो है असर बहुत हद तक हमारा कम हो जाता है यह उपाय आप इस गनिश चतुर्ती में तो करें ही करें मंगलवार के दिन आप आने वाले जो मंगलवार हैं उसमें भी यह उपाय कंटिन्यू रख सकते ह कि आपके रास्ते खुल रहे हैं, शादी की जो हैं ओफर्स आ रहे हैं, अगर आप बहुत लंबा नहीं कर सकते तो ग्यारा मंगलवार तो जरूर करें, तो ये एक साधरन सा उपाई जो मैंने पताया, और दूसरा मैंने एक मंत्र आपके साथ शेयर किया था, गणेश गायतरी मंत्र, उसे भी कहा जाता है कि वो बहुत ही पावरफुल मंत्र है, तो आप आज के दिन इन फूलों के साथ, गणेश गायतरी मंत्र का जाप करते हूँ, ओम एक दंताय विद्महे, वक्रतुंडाय धीमही, तन्नो दंती प्रचोद्या, महा कर्णाय विद्महे, इस तरह से जाप करते हूँ, आप इस फूल को चड़ाएंगे, ऐसे 21 फूल चड़ाएं, अपनी जो आपकी वीश है, वो बोले, गणेश कायतरी मंत्र का जाप भी, आप कम से कम 11 मंगलवार इसी तरह, जो गुड़ल के फूल है, शू फ्लावर जो है, उनको अर्पित करते ह जो बादाएं आपके जीवन में जो भी वाधाय आरहे हैं, शादी से रेलेटेट वो दूर होँगी, एक बात का ध्यान रखे कि आपको जो सिंदूर मिक्स करना है, उसमें सिर्फ और सिर्फ गुलाब जल ही लेना है, और किसी और चिससे इसको मिक्स नहीं करना है, आशा कर कि यह वाला उपाय आप करेंगे और आपके जीवन में आपका जो सोनमेट है वो जरूर मिलेगा, तो कल बुद्वार है, बुद्वार के लिए हम अपने दूसरे एपिसोड में पुद का उपाय आपके साथ शेयर करेंगे, पुद्ध यानि बुद्धी, विध्या के दाद करेंगे, बुद्ध यानि आपके साथ